तो गाइस आप लोग देख सकते हैं मैं आपको दिखाना चाहूंगा आप यज़ा आप जाएंगे तो यहां पर एक बिलकुल नया अपडेट आया है आप देख सकते हैं योर हैंडल का जैसा कि आप लोग जानते हैं यूटूब पे योर हैंडल का एक न्यू फीचर जो याप्डेट करीच आप लोग देख सकते हैं अभी मैंने अपडेट किया हो आप भी पडेट कर सकते हैं जाके प्लेट चूर से आप जाके यT studio अगर आप अपडेट करेंगे तो आपको भी ऐसा मिल जाएगा आप देख सकते हैं यहां से आप अपडेट करेंगे तो आपको YT Studio पर आप जाएगे तो यहां पर आपको देखिए ऐसा News आपके सामने आ जाएगा और यहां पर बोलेगा कि आप अपना यहांडल यहांडल आप चूज कर सकते हैं यूनिक रहने वाला है वो आपके लिए आपके जो भी रहेंगे आपके followers और subscribers वो बहुत ही आसानी से आपके हैंडल को यूनिक हैंडल को आपको सर्च करके बहुत ही आसानी से वो पास अकते हैं आपके channel को तो इस video मैं आपको यह बताने वाला हूँ कि कैसे इसका use करना है और इसका setup कैसे करना है योर handle का आप कैसे setup कर सकते हैं आप कैसे choose कर सकते हैं जिस पे देखें दो after मिल रहा है dismiss and choose now तो चलिए मैं video को star करता हूँ और आपको बताता हूँ कि YouTube यूटूब हैंडल को कैसे यूज करना है और इसमें चूज नाव जो लिखा हुआ है आखिर चूज नाव पे किलिक करने के बाद क्या होता है चलिए इसके लिए आपको चूज नाव पे मैं किलिक करके आपको दिखाता हूं जैसे चूज नाव पे मैं किलिक किया आप देख स सकते youtube handle is the very way people find to connect with you unlike channel handle are unique creator making easier you establish a distinct presence on youtube आप देख सकते है handle and channel URL यह भी बता रहा है कि channel URL जो है आपका और handle क्या है तो यह देखे बता रहा है add the rate आपके सामने लग जाएगा जैसे आपका जो URL है channel का जो आपका URL है उसके पहले add the rate आपका लग जाएगा देखे यहाँ पर दिखा रहा है इस तरह आप देख सकते है add the rate your handle add the rate creator handle ऐसे यहाँ पर देखे एक identity आपको unique भी आपको मिल जाएगा आप देख सकते हैं यहाँ पर तो सबसे टॉप पर जो था मैं आपको दिखाता हूँ choose handle चले मैं इसे choose करता हूँ अपने channel के लिए यह देखिया गया है पांडे hex confirm your handle और create a new one add the rate पांडे hex आपको क्या करना है दोस्तों automatically generate हो गया है मेरा जो चैनल का URL है जो मेरे नाम है मेरे चैनल का उसके आगे add the rate यहाँ पर लग गया है आप देख सकते हैं तो यहाँ पर नीचे बोल रहा है confirm selection इस पर मैं confirm कर देता हूँ दोस्तों जैसे मैं confirm करता हूँ आप देख सकते हैं your handle is confirm जी यहाँ देख सकते हैं your handle is confirm pandehex at the rate pandehex youtube.com slash at the rate pandehex यहाँ पर आप देख सकते हैं यह मेरा नया चैनल का URL create हो गया है आप लोग देख सकते हैं you are successfully selected your handle handles will start appearing on YouTube later this year your channel has a new URL youtube.com slash at the rate pandehex देखे your existing channel URLs will continue to work आप जो URL है existing URL है वो भी continue काम करेगा और आप इसे नया भी setup कर सकते हैं नया आप your handle आप अपना YouTube channel URL का आप create कर सकते हैं तो आपको क्या करना है इसे okay कर देना है दोस्तों जैसे आप okay करोगे यहाँ पे आपको फिर से देगा change handle आप अपने according भी change कर सकते हो तो finally देखे मेरा यह बनके तयार हो गया है आप लोग देख सकते हैं तो इस तरह बहुत ही आसानी से आप YouTube पे your handle feature का आप setup कर सकते हैं और अपना channel URL आप अपने according सेट कर सकते हैं unique URL तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताएं और कोई query हो तो आप comment करके मुझसे पूँ सकते हैं अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो मेरे चैनल पंडे हेक्स को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को भी लाइक करें थांकियू सो मज़ दोस्तों